हेलो फ्रेंड्स, तो कैसे हैं आप सब? I hope कि सब बहुत अच्छे होंगे और SSC CHSL exam जो आपका होने वाला है 1 जुलाई से 11 जुलाई, उसके लिए तैयार होंगे। देखिए कई सारी चीजें हैं, क्योंकि मैंने कई सारे एग्जाम्स दिए हैं, उनमें सिलेक्शन लिया है, उनकी एग्जाम प्रोसेस के थ्रू मैं गुजरा हूँ कि कैसे एग्जाम सेंटर पे कौन सी चीजें फेस करनी होती है, कौन सी ऐसी चीजें होती है जो दिमाग में चलती है एंड ऑल, कौन सी चीजों से एग्जाम खराब हो सकता है, अच्छा करना चाहिए, हमें चीजें ध्यान में रखनी चाहिए। तो कुछ पॉइंट्स हैं जो मैं आपको सजेस्ट करना चाहूंगा कि एग्जाम से जस्ट पहले वाली चीजें ये ध्यान रखना, एग्जाम की ड्यूरेशन में ध्यान रखना, और अब क्या पढ़ना चाहिए आपको उसके बारे में भी हम बात करेंगे थोड़ा बहुत, ठीक है। तो ये वीडियो I think कि एग्जाम से पहले आपको जरूर एक बार पूरा देखना चाहिए, बहुत सारी चीजें सीखने को मिलेगी। मेरे एक्सपीरियंस के बेस पे जो मैंने एक्सपीरियंस किया है एग्जाम्स में, तो वो आपको जानने को मिलेगा। बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट्स मैं लिख के लाया हूँ, ठीक है। तो चलते हैं आज के वीडियो पे। उससे पहले I hope कि आप हमारे वीडियोस देखते रहते होंगे, काफी यूजफुल वीडियोज आपको लगते होंगे, तो चैनल को सब्सक्राइब करें क्योंकि we need your support to produce this type of videos. कई सारा मेहनत लगती है इनके पीछे, तो प्लीज वीडियो को लाइक करें एंड चैनल को सब्सक्राइब करें। तो चलते हैं आज के वीडियो पे। देखिए सबसे पहली जो चीज है ना कि अब मेरा मान लो 4 जुलाई को एग्जाम है, 3 जुलाई को एग्जाम है, तो पहली चीज तो मैं आपको ये सजेस्ट करूंगा कि टाइम पर सेंटर पहुंचना। सेंटर चेक कर लो अपने एडमिट कार्ड में कि जो आप समझ रहे हो वही सेंटर है ना एग्जाम का, कितना दूर है, वहां जाने कैसे है, एक दिन पहले जाना हो तो वो देख लो। जो भी चीजें एग्जाम सेंटर पर टाइम पे पहुंचना बहुत जरूरी है। आप देखते होंगे कई सारे वीडियो जिनमें लड़के लड़कियां रो रहे होते हैं एग्जाम सेंटर के बाहर की मैं 10 मिनट लेट हो गया, 5 मिनट लेट हो गया, प्लीज एंट्री दे दो, कोई रहम नहीं करेगा, कोई दया नहीं करेगा। तो पहले से ही सावधानी रखें कि आप टाइम पर एग्जाम सेंटर पहुंचे, और एग्जाम सेंटर जब पहुंचे तो आपका एडमिट कार्ड आपके पास हो, आपका आधार कार्ड आपके पास हो, या कोई भी एक आइडेंटिटी कार्ड आपके पास हो, और आपके फोटोज एक दो आपके पास हो, ताकि एग्जाम सेंटर पे कोई दिक्कत ना आए। तो पहली चीज तो यह ध्यान रखना कि एग्जाम सेंटर पर टाइम पे पहुंचना पहला लक्ष्य है, ठीक है। दूसरी चीज, अब एग्जाम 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 कर रहे हो, थोड़ा सा ये ध्यान रखना कि एग्जाम की इतनी हाइप दिमाग में मत बना लेना कि जब एग्जाम देने लगो तो चीजों को लेकर ज्यादा कॉन्शियस हो जाओ। ऐसा लगे कि यार अच्छा एग्जाम, ये तो एग्जाम है, मुझे मैथ्स के 25 क्वेश्चन में एक एक क्वेश्चन को इतना देखना है, करने के बाद दोबारा चेक करना है, एक एक डाटा को देखना है। इस चक्कर में आप पूरा पेपर अटेम्प्ट नहीं कर पाओगे। और जहां आप मॉक टेस्ट में 100 क्वेश्चन में से 100 अटेम्प्ट कर रहे थे या 90 अटेम्प्ट कर रहे थे, वहां वहां जाके 60, 70, 80 अटेम्प्ट हुए। तो ये चीज मत करना, हाइप मत बनाना, है ना। अपने आप में कॉन्फिडेंट रहो कि जैसे मैं मॉक टेस्ट अटेम्प्ट करता था उसी तरीके से मुझे आगे वाला एग्जाम भी अटेम्प्ट करना है और एग्जाम को उसी तरीके से एग्जीक्यूट करना है जैसा मैं मॉक टेस्ट में करता था। तो हाइप दिमाग में इतनी मत बनाना कि यार एग्जाम है तो मुझे ज्यादा सावधान रहना है, एग्जाम है तो मुझे एक एक क्वेश्चन को 2 बार चेक करना है, एग्जाम है तो मुझे 25 प्लस 23 को भी मुझे है ना कॉपी में लिख के जोड़ना है, या 13 मल्टीप्लाई 19 को भी मुझे कॉपी में मल्टीप्लाई करना है। तो ये चीजें ध्यान में रखना कि एग्जाम की हाइप ज्यादा ना बने। बहुत इंपॉर्टेंट चीज है ये, छोटी छोटी बातें लग रही है। एवरी पॉइंट जो भी मैं पॉइंट बताऊंगा सारे मोस्ट इंपोर्टेंट पॉइंट्स है, थोड़ा ध्यान रखोगे एग्जाम बहुत बेहतरीन जाएगा आपका, ठीक है। तीसरा पॉइंट, देखो क्वेश्चन को सही पढ़ना, देखो जैसे मैं बता रहा हूँ कि एग्जाम जब होते हैं तो सेकंड पॉइंट से कनेक्टेड है, हम हाइप इतनी बना लेते हैं कि वहां लिखा है 720, 720 का 10% का 20% लिखा है, बट मैं पढ़ रहा हूँ 720 270 पढ़ रहा हूँ 720 को कि 270 का 10% का 10%, आंसर मिल नहीं रहा, मैं आंसर को ढूंढ रहा हूँ, लगातार कैलकुलेशन बार बार कर रहा हूँ, बार बार देख रहा हूँ कि यार 10% 1/10 ही होता है ना, कहीं 5/10 तो नहीं होता या कहीं 10/20 तो नहीं होता। मतलब ये चीजें दिमाग में वहां जाके बहुत ज्यादा हो जाती है। तो अपने आप को कूल एंड काम रखना कि यार ये एग्जाम है मेरा और एग्जाम पे मुझे ज्यादा कॉशियस रहना है, लेकिन हाइप नहीं बनानी कि यार मेरा कहीं खराब चला गया तो कहीं ये हो गया तो कहीं वो हो गया तो अगर ऐसा सोच के जाओगे तो खराब ही होगा। तो ये ध्यान रखना कि क्वेश्चन में जो डाटा हो उसको सही से पढ़ना, क्वेश्चन को सही से पढ़ना कि उसने रेडियस पूछी है, डायमीटर पूछा है, उसने एरिया पूछा है या वॉल्यूम पूछा है, उसने डाटा में 270 दिया है या 720 दिया है। थोड़ा सा सावधानी रखेंगे, एग्जाम अच्छा जाएगा आपका। तो जो लोग अच्छे मार्क्स पे हैं अभी उनको ये दिक्कत ज्यादा आएगी कि वो वहां डाटा को गलत पढ़ लेंगे, क्योंकि उनका वो है ना टारगेट सेट कर रखा है, एक टेम्पो है कि यार मुझे तो लाना है 160, अब 160 के लिए मुझे जल्दी जल्दी करना है, जल्दी जल्दी भाई जल्दी जल्दी करना है, उसी स्पीड से करना है जैसे मॉक टेस्ट में करते थे। तो ये चीज ध्यान रखें कि डाटा को, क्वेश्चन को सही पढ़ना है, थोड़ा सा आंखें खोल के क्वेश्चन को पढ़ना है। क्वेश्चन को पढ़ने में टाइम लो बट सोल्यूशन में टाइम कम लो, जितना उसको देना चाहिए उतना टाइम दो। क्वेश्चन को पढ़ने में टाइम आपको लेना है जितना लगना चाहिए, ठीक है। आगे अगला पॉइंट देखते हैं, तो इन्विजिलेटर जो है उनसे झगड़ना लड़ना मत, ठीक है। इन्विजिलेटर से देखो कई बार हो जाती है कि वो आपको टाइम पे आपको कमीशन कॉपी नहीं दे रहे, टाइम पे आपका वो पीसी काम नहीं कर रहा था उसकी वजह से दिक्कत हो गई, आपका एग्जाम शुरू हो गया, बाकी लोगों का आपका शुरू नहीं हुआ, ये सब चीजों का सोल्यूशन निकल जाता है। लेकिन उस टाइम अगर आपने दिमाग में डाल लिया ना कि मेरा खत्म हो गया, मैं एग्जाम नहीं दे पाऊंगा एंड नर्वस हो जाते हो, क्योंकि मैंने फील किया ना, मैं खुद इस जर्नी से गुजरा हूँ, मैंने सब चीजों को फील किया, उसी बेस पे आपको बता रहा हूँ कि वहां जाके ऐसी चीज फेस ऑफ करनी पड़ेगी। हो सकता है कि आप 100 में से 10 के साथ ही हो, बट वो 10 जनों के लिए भी ये सुनना जरूरी है, वो आप भी हो सकते हो कि वहां जाके दिमाग को काम रखना है कि अच्छा कमीशन कॉपी नहीं थी दे देंगे, उनकी जिम्मेदारी है वो। अच्छा उन्होंने रफ पेज नहीं दिया तो रफ पेज नहीं दिया, जब तक एग्जाम स्टार्ट मत करो, अपने आप वो रफ पेज देंगे और एग्जाम स्टार्ट हो जाएगा। और अगर मान लो इन सब चीजों में 5 मिनट वेस्ट भी हो जाते हैं, 55 मिनट्स को अगर आप सही से यूज करोगे तो अगर आप सिलेक्शन लेने वाले बंदे हो तो आप तब भी ले लोगे। तो ये ध्यान रखें वहां दिमाग को ज्यादा यूज उन बातों में नहीं करना है, फालतू बातों में। अगर उनमें कर लिया ना दिमाग डाइवर्ट हो जाएगा, एग्जाम खराब हो जाएगा, बाहर आके एक ही बात कहोगे कि यार मेरा तो दिन ही खराब था, लेकिन वो एग्जाम चला जाएगा। तो दिमाग को इस चीजों के लिए भी प्रिपेयर रखो कि 5 से 10 मिनट वहां भी खराब हो सकते हैं, I am ready, है ना, मैं 50 मिनट में भी अपना बेस्ट देके आऊंगा। तो वो चीजों के लिए भी प्रिपेयर रहना होगा नहीं, बट फिर भी एक प्रिकॉशनरी आप जरूर ध्यान रखें, ठीक है। नेक्स्ट चीज देखो कि पहला टारगेट आपका हो कि यार 100 क्वेश्चन का पेपर है तो मैं 100 क्वेश्चन पहले देख लूं, ऐसा ना हो कि मैं जो मेरे को लग रहा है यार टाइम टेकिंग क्वेश्चन है या ऐसा क्वेश्चन जो जिसमें थोड़ा टाइम ज्यादा लग रहा है या गलत मुझे लग रहा है कि ये मुझे नहीं आएगा फिर भी ट्राई कर लेता हूँ, तो ऐसे क्वेश्चनों को पहले ट्राई मत करना। पहला टारगेट आपका ये होना चाहिए कि जो 100 क्वेश्चन है वो आप एक बार देख लो, गो थ्रू हो लो, जब तक आप 100 क्वेश्चन पूरे नहीं देखोगे ना तब तक आप कभी भी ये मत सोचना सिलेक्शन होगा, क्योंकि कई कई बार होता है एग्जाम देके आएंगे पता चलेगा यार एक क्वेश्चन तो ऐसा भी था जिसमें रेडियस देके और एरिया पूछा था, बताओ 7 दे रखी थी, मुझे पता था 154 है, तुरंत ठीक कर देता, बट क्वेश्चन देखा नहीं। तो ये चीज नहीं होनी चाहिए। ऐसे क्वेश्चन जो एकदम बेसिक क्वेश्चन है वो भी पेपर में होते हैं। तो एक पहला टारगेट ये हो आपका कि जो आपको आ रहे हैं ना फास्ट फास्ट, जो भी इजी लग रहे हैं क्वेश्चन, जो भी कम टाइम में होने वाले क्वेश्चन है, जिनमें कैलकुलेशन कम हो, जिनमें आपको लगता है कि ये मेरे से तुरंत हो जाएंगे, उन क्वेश्चन को ही पहले अटेम्प्ट में अटेम्प्ट करो ताकि 100 क्वेश्चन आप देख पाओ। अपनी स्ट्रेटेजी थोड़ी इस तरीके से रखना कि आपका कोई पोर्शन छूटे नहीं, क्योंकि जो बेहतरीन मार्क्स लाने वाले लोग हैं ना, जो 160 भी ला रहे हैं, 150 ला रहे हैं, 170 ला रहे हैं, ये उनके साथ भी होता है। वहां वो ज्यादा वो हो जाते हैं कि यार मैं तो मॉक टेस्ट में तो 25 में से 25 सही करता था, यहाँ मेरे 25 में से ये अभी तो 22 ही हुए, 3 तो बाकी रह रहे हैं, इनको मैं करके रहूंगा ना, मैं पूरे मार्क्स लाने हैं मुझे, 50 आउट ऑफ 50 लाने हैं, 50 आउट ऑफ 50, 50 आउट ऑफ 50 करता रहूंगा, एग्जाम खराब हो जाएगा ना, उसमें 50 आउट ऑफ 50 आएंगे और सिलेक्शन में भी कहीं नाम नहीं आएगा। ये चीज मत करना भाई, मेरे भाई मुझे पता है आप होशियार हो, है ना, मैं भी इस दौर से गुजरा हूँ, चीजें मैंने एक्सपीरियंस की है। ये चीज वहां मत करना, कभी भी अपने ईगो पे क्वेश्चन को मत लेना, क्योंकि देखो एग्जाम है, एग्जाम हो सकता है आपका हार्ड है, जहां आप मॉक टेस्ट 170 या 160 वाला एवरेज लेके चल रहे थे, हो सकता है वहां 140 भी अच्छा स्कोर हो। तो कभी भी ये मत देखना कि पेपर हार्ड या इजी, ये आपको पता होना चाहिए। जब आप पेपर को अटेम्प्ट कर रहे हो तो आपको पहले पता होना चाहिए कि हाँ यार ये वो पेपर नहीं है जिसमें मैं 170 ला सकता हूँ, या ये उतना ईजी पेपर भी नहीं है कि मैं 180 लाऊंगा ना। या मतलब पेपर के हिसाब जो लेवल है उसके अकॉर्डिंग अपना जो तरीका है क्वेश्चन को करने का वो बदल दो, अटेम्प्ट करने का तरीका बदल दो, अपनी अप्रोच बदल दो, क्योंकि आपको जो है वो एग्जाम के हिसाब से बेस्ट देना है, न कि अब जो आप यहाँ पे दे रहे थे उस हिसाब से। यहाँ हो सकता है आपका 170 स्कोर भी अच्छा हो, लेकिन वहां 150 भी अच्छा हो सकता है। तो पेपर को देखना, उसका लेवल देखना और देखना कि इस पेपर के हिसाब से क्या मैं सही जा रहा हूँ। अगर सही जा रहे हो तो कोई टेंशन नहीं है, चाहे आपके वहां 140 भी आ रहे हैं, हो सकता है नॉर्मलाइज्ड होके वो 160 बदल जाए। तो ये चीजें थोड़ी सी मैच्योरिटी दिखाना, जो मॉक टेस्ट दिए उस एक्सपीरियंस को वहां पूरा डालना कि हाँ यार मैं वो बंदा हूँ जिसने सिलेक्शन लेने के लिए आया हूँ, इतने मॉक टेस्ट दिए और मुझे थोड़ी सी फालतू चीजों में नहीं जाना है कि हाँ यार मैं तो वहां 170 लाता था तो यहाँ भी हर क्वेश्चन अटेम्प्ट करूंगा, रीजनिंग में 25 में से 25 आने चाहिए एंड ऑल, इस सब में फंस के बस रह जाता हूँ। ये चीजें नहीं करनी है, ठीक है, ध्यान रखना इस चीजों का, मोस्ट इंपोर्टेंट चीजें। इसके बाद देखो कि अपना बेस्ट करना है एग्जाम के लेवल के हिसाब से, ध्यान रखना इस चीज का। एग्जाम वाले दिन जो है उससे पहला दिन काफी नर्वस दिन होता है, ठीक है, उस दिन हम बहुत ज्यादा सेंसिटिव होते हैं, ये ध्यान रखना। तो आपको भी फील होता होगा, मान लो किसी का एग्जाम 4 जुलाई का है तो 2-3 जुलाई को उसकी यूं लगेगा थोड़ा कि दिमाग में कोई बोल ना दे, कोई कुछ बोल दिया तो बस खनक गया दिमाग, है ना, फिर लड़ लिए किसी से। तो वो चीजों से दूर रहना। अगर आप ऐसे बंदे हो कि आपको किसी की बातें ज्यादा ही चुभती है तो आप थोड़ा दूर रहो एग्जाम के 1-2 दिन पहले से, अपने फैमिली से भी दूर रहो और दोस्तों से भी दूर रहो। कोई कुछ बोल देगा एग्जाम के पहले दिन दिमाग खराब हो गया या एग्जाम वाला दिन खराब हो गया तो सब कुछ खराब हो जाएगा। क्योंकि मेंटल जो कंडीशन हमारी वो यही होती है, सेंसिटिव होते हैं हम, कि वही चीजें याद आती है दिमाग जब एग्जाम दे रहे होते हैं कि यार उसने ये अच्छा उसने ये, अरे भाई नहीं, अभी आपको अपना करियर देखना है, उसके लिए अगर एक दिन दो दिन घर वालों से दूर थोड़ा सा, मतलब दूर का मतलब है कि थोड़ा आप उनसे डिस्प्यूट ना करें किसी भी बात में। अगर आपको गलत सुनना पड़ रहा है तो सुन लो, कोई दिक्कत नहीं है, एग्जाम इंपॉर्टेंट हमारे लिए, करियर इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो इस चीज का भी ध्यान रखें कि थोड़ा लड़ाई झगड़े से दूर रहें 2 दिन। उसके बाद बात करते हैं कि देखो आपका एग्जाम जिस भी शिफ्ट में हो, जिस भी दिन हो, तो कुछ खा पी के जाना, क्योंकि वहां जाके ये भी दिक्कत होती है, कई लोग चले जाते हैं, अब एग्जाम में लग रहे हैं 11 बज रहे हैं, मान लो किसी का दोपहर का शिफ्ट है 11 बजे से 12 बजे के बीच में, कुछ खाया नहीं है तो दिमाग काम नहीं करेगा, वहां भूख भी लगेगी, वहां वो जो हार्मोन्स की दिक्कत है वो भी हो जाएगी कि हाँ खाना नहीं मिलेगा तो भाई कई सारी दिक्कत होती है। कुछ खा के जरूर जाना, कुछ पौष्टिक खा के जाना, कुछ अच्छा खा के जाना जो आपको वहां पे दिक्कत ना करे, नींद ना आए, और ज्यादा भी मत खाना, नींद ना आए, और कुछ खा के जाना अच्छा, ठीक है। इसके बाद बात करें कि देखो ये सब तो पॉइंट्स हैं जो आपको पता होना चाहिए कि डॉक्यूमेंट्स लेके जाना, टाइम पे पहुंचना, पेपर को सही तरीके से अटेम्प्ट करना, हाइप मत बनाना, डरना मत, कैलकुलेशन और वगैरह जो क्वेश्चन को करने का तरीका है वो बदलना मत, कि जैसे मान लो कैलकुलेशन मैं यहाँ पे अगर दिमाग में कर रहा हूँ कि 13 × 7 91 होता है और वहां मैं इन लिख के चेक कर रहा हूँ कि 7 1, भाई ये क्या है, फिर तो सिलेक्शन के लिए आए नहीं आप। तो ये ध्यान रखना कि यहाँ जो मॉक टेस्ट में जैसे अटेम्प्ट करता था वैसे ही मुझे एग्जाम अटेम्प्ट करना है, उसी तरीके से अटेम्प्ट करना है, और बस यहाँ ये फर्क है कि मैं यहाँ घर पे हूँ और वहां लोगों के बीच में हूँ। दूसरी चीज, अपना जो स्कोर है उसको टारगेट बना के मत चलना कि मैं 170 मॉक टेस्ट में लाता था वहां 170 लाऊंगा। ये चाल अगर टारगेट लेके चलोगे तो एग्जाम खराब होगा ही होगा, क्योंकि वहां देखो जो यहाँ 170 है ना हमारा, वो वहां 160 होगा, और हो सकता है अगर आपने ज्यादा और सावधानी से किया तो 180 हो जाए, वो किधर भी जा सकता है। तो इस चीज का ध्यान रखना कि कहीं आपको इधर जाना है या इधर, वो आपकी अप्रोच दिखाएगी, आपकी थिंकिंग दिखाएगी, तो वो पॉजिटिव रहेगी, कूल एंड काम रहोगे, एग्जाम अच्छा करके आओगे। अब बात कर लेते हैं कि मान लो कईयों का एग्जाम अभी आगे आने वाले शिफ्ट में है। पहली बात तो जैसे आपका एग्जाम जिस भी शिफ्ट में हो या जिस दिन हो, तो उससे एक दिन पहले आप कुछ मत पढ़ना। कई सारे लोग होते हैं जो एग्जाम सेंटर पे भी पढ़ते हुए मिलते हैं, उनको देख के मोटिवेट मत होना, क्योंकि वो लोग होते हैं जो 2 महीने पहले तैयारी स्टार्ट किए, वो सोचते हैं कि यार थोड़ा बहुत भी कुछ आ जाए पढ़ के और निकल जाएगा, निकलता नहीं है, उनका सोच है वो, ठीक है। तो आप उनको देख के मोटिवेट मत होना, अपने ध्यान रखना कि आप एक दिन पहले तक दिमाग को आराम दें, क्योंकि जैसे मान लो एक दिन पहले मैं कोई चीज पढ़ रहा हूँ, मैं ज्योमेट्री पढ़ रहा हूँ, फिर मेरे दिमाग में ज्योमेट्री के कंसेप्ट हावी हो रहे हैं, दिमाग में ज्योमेट्री कंसेप्ट चल रहे हैं, बाकी सब्जेक्ट्स नहीं चल रही, बाकी चीजें नहीं चल रही, और जब एग्जाम में मैं बैठा हूँ तो मेरे दिमाग में बार बार आ रही है एपोलोनियस थ्योरम, अब मैं कर रहा हूँ परसेंटेज आ रही है एपोलोनियस थ्योरम, तो उस प्रभाव, उस इफेक्ट को कम करने के लिए भी मुझे लगता है कि आपको एक दिन पहले नहीं पढ़ना चाहिए। और दिमाग को शांत रखने के लिए तो सब बता दी है, तो मेरा एक अलग से रीजन है, वो मैंने आपको बताया जो पर्सनली मुझे लगता है, ठीक है। अब देखो हम बात कर लेते हैं कि आपका आगे आने वाली शिफ्ट में एग्जाम है, कई दिनों में एग्जाम चलने वाला है, तो आपको क्या पढ़ना चाहिए।
देखो अभी कई सारे दिन, मान लो किसी का 8 जुलाई का तो टाइम है, तो आप लोगों को क्या करना है, इंपॉर्टेंट चीजें अभी पढ़नी है। लाइक मैथ्स की अगर बात करूं तो मैं इंपॉर्टेंट थ्योरम्स, फॉर्मूलाज आप रिवाइज करो, बार बार उनको देखो, क्योंकि उनसे रिलेटेड क्वेश्चन कई सारे आपको देखने को मिलेंगे, कई सारे थ्योरम्स, कई सारे आपको फॉर्मूलाज, बेसिक फॉर्मूलाज मिलेंगे, उनको आप बार बार देख लें। और अगर बात करें परसेंटेज, प्रॉफिट लॉस या अर्थमेटिक जो है, उसमें कुछ फिक्स पैटर्न होते हैं। जैसे टाइम स्पीड डिस्टेंस में आपने देखा होगा कि रेलगाड़ी इधर से गई इधर से गई, वो पैटर्न है फिक्स, उसमें से क्वेश्चन आएगा आएगा। एक वो बोट एंड स्ट्रीम का एक ही पैटर्न है, उस पर क्वेश्चन आता रहता है, मतलब अच्छा वाला पैटर्न। तो उन पैटर्न्स को थोड़ा सा देख लो कि हाँ अच्छा ये पैटर्न ऐसे सोल्व होता है, वो भी आप थोड़ा ध्यान रखोगे तो आप एग्जाम को अच्छा कर सकते हो लास्ट टाइम में। करंट अफेयर्स में अगर आपको अभी से, मतलब जैसे अभी पढ़ रहे हो आप, तो आप अपॉइंटमेंट्स, अवार्ड्स के बारे में, थोड़ा स्पोर्ट्स ट्रॉफीज के बारे में कौन सी कहाँ हो रही है, इंडेक्सेस के बारे में पढ़ लें। और स्पोर्ट्स रिलेटेड न्यूज देखो आ सकती है कि कौन सा ICC men's of the player था, ये चीजें भी आपको देखनी है थोड़ा। और इस बार का जो वुमेन IPL हुआ था उसका भी थोड़ा देख सकते हो, क्योंकि पहली बार हुआ है तो उससे रिलेटेड क्वेश्चन भी आ सकता है। तो कुछ इंपॉर्टेंट चीजें, कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स आप पढ़ो, जो आपको Telegram चैनल पे मैंने PDF डाली थी शुभम जैन सर वाली, उससे कर सकते हो, उसमें टॉपिक वाइज दिया है, तो वहां से एक बार गो थ्रू हो लो उस PDF से। स्टैटिक जीके में आपको पता है घराना से, म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट से और नेशनल पार्क्स वगैरह है, इनसे काफी क्वेश्चन आते हैं। तो आर्ट एंड कल्चर में फेस्टिवल्स, घराना, ये जितने भी वादक हैं उनसे रिलेटेड, डांस फॉर्म से रिलेटेड कि कौन सी नर्तकी कौन सा डांस करती है, इससे रिलेटेड क्वेश्चन आते हैं, तो वो थोड़ा सा आप देख लो, इंपॉर्टेंट चीजें हैं। सेंसस इंपॉर्टेंट है जो आता रहता है एग्जाम में, तो कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स जो प्रीवियस ईयर में आपको पता ही आता ही है, फर्स्ट एंड लास्ट रूलर आता ही आता है, विटामिन से क्वेश्चन आता ही आता है। तो ये चीजें जो बार बार रिपीट होती है, इनको थोड़ा रिवाइज कर लो लास्ट के दिनों में। बात करें इंग्लिश की, तो वोकेब में आपने जो हाईलाइट कर रखी है वो वोकेब आप एक बार और देख लो, उनको रिवाइज कर लो, ठीक है। रीजनिंग में कुछ पैटर्न है कोडिंग डिकोडिंग के जो आपको नए जब पढ़ रहे होंगे तो हाईलाइट किया होगा, तो वो एक बार और देख लो कि हाँ ये पैटर्न ऐसा होता है। तो बस ये चीजें हैं जो आपको करनी है, ज्यादा नहीं पढ़ना है। ऐसा नहीं है कि आप पूरे सिलेबस को लेके बैठो कि हाँ मैं पॉलिटी पूरी रिवाइज करूंगा, हिस्ट्री पूरी रिवाइज करूंगा, नहीं करनी है भाई। उसमें से जो एग्जाम में आप ओरिएंटेड चीजें हैं वो करो। अब स्मार्ट वर्क का टाइम है, न कि हार्ड वर्क का। हार्ड वर्क कर लिया जितना करना था, अब स्मार्ट वर्क करो, कुछ इंपॉर्टेंट चीजें वही देखो जो बार बार एग्जाम में रिपीट होती है। बाकी एक जुलाई को जो एग्जाम होगा उसके बेस पे आपको पता चल जाएगा कि क्या कैसे करना है। बाकी हम भी आपको बता देंगे थोड़ा एक जुलाई का जब एग्जाम हो जाएगा कि भाई ये चीजें आगे आने वाली शिफ्ट में आप कर सकते हो। तो बस यही था आज का वीडियो, कुछ इंपॉर्टेंट चीजें पढ़े, अच्छा पढ़े और अपने हेल्थ का ध्यान रखें, काफी ध्यान रखें, क्योंकि अब एग्जाम टाइम है, हेल्थ को खराब कर लिया तो एग्जाम खराब होना है। तो हेल्थ का भी ध्यान रखें, अपना भी ध्यान रखें और एग्जाम के लिए संतुलित दिमाग से रहें, अपना बैलेंस्ड माइंड रखें कि हाँ ठीक है एग्जाम है, मैं तैयार हूँ और मैं 140 ला रहा हूँ या 130 ला रहा हूँ, मैं अपना वहाँ बेस देके आऊंगा। हो सकता है 130 भी 150 बन जाए और हो सकता है 170 भी 150 बन जाए अगर आपने दिमाग को सही नहीं रखा। तो ये चीजें वहां डिपेंड करेगी एग्जाम में। तो जो चाहे आपका 120 आ रहा हो, 140 आ रहा हो, एग्जाम में कॉन्फिडेंट होकर जाओ, अच्छा करूंगा। हो सकता है आपका भी 120 150 में वहां बदल जाए, कोई बड़ी चीज नहीं है, मैंने बहुत सारे लोगों का देखा है। So be happy, be positive minded and be ready for exam. All the best. आप सभी बहुत अच्छा एग्जाम करके आए एंड फिर कमेंट सेक्शन में आप जरूर अपनी शिफ्ट की डेट बता दें कि आपका इस तारीख को इस शिफ्ट में एग्जाम है, ठीक है। तो मिलते हैं आगे आने वाले वीडियो के साथ। चैनल को सब्सक्राइब एंड वीडियो को लाइक जरूर करें अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो। Bye bye friends.